RASA International School की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है।
प्यारे बच्चों, आज हम संस्कृत का पाठ सात, जिसका नाम है अस्ति स्तः संति, वह पढ़ेंगे। यह पृष्ठ संख्या पैंतीस व छत्तीस पर है। तो आइए शुरू करते हैं पाठ सब सात, सप्तम पाठः संति स्ता अस्ति। किसी संज्ञा के उच्चारण से उसके साथ होना या ना होना जुड़ जाता है। किसी संज्ञा के उच्चारण से उसके साथ होना या ना होना जुड़ जाता है। इसके लिए संस्कृत में अस धातु होता है। संस्कृत में इसके लिए कौन सा धातु होता है? अस धातु होता है, उसका प्रयोग किया जाता है। अस धातु के वर्तमान काल के एक वचन, द्विवचन एवं बहुवचन रूप क्रमशः अस्ति, स्तः एवं संति हैं। अस धातु के वर्तमान काल के, वर्तमान काल जो चल रहा है उस काल का एक वचन और द्विवचन और बहुवचन रूप क्रमशः क्या है? एक वचन रूप में अस्ति, द्विवचन रूप स्तः और बहुवचन रूप में होता है संति। तो हमने एक वचन, द्विवचन और बहुवचन पिछले अध्याय में सीखे थे। अब हम इसमें सीखते हैं कि एक वचन में हम अस्ति का प्रयोग करते हैं, द्विवचन में स्तः का प्रयोग करते हैं और बहुवचन में संति का प्रयोग करते हैं। आइए पढ़कर समझते हैं। अस्ति क्या होता है? अस्ति होता है है, जिसे इंग्लिश में हम इस कहते हैं, संस्कृत में अस्ति और हिंदी में है। इसी प्रकार द्विवचन रूप में स्तः कहते हैं, संस्कृत में दो हैं वह कहते हैं हम हिंदी में, और टू आर जिसमें इज आर एम जो प्रयोग करते हैं उस प्रकार इसमें होता है आर, अर्थात दो। उसके बाद है संति किसके लिए प्रयोग करते हैं? संति हम प्रयोग करते हैं अनेक हैं, मैनी आर. इसमें हम किसके लिए प्रयोग करते हैं संति? मैनी आर्स के लिए।
अनेक हैं। अब देखते हैं यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है छात्र। तो ये क्या है? छात्र। तो छात्र एक है यहाँ पर, तो हम किसका प्रयोग करेंगे? अस्ति का। एक वचन है इसीलिए छात्रः अस्ति। द्विवचन में क्या करेंगे हम? छात्र का क्या हो जाएगा? छात्रो, छात्रो स्तः। और बहुवचन में छात्रा संति। इसी प्रकार बालिका, बालिका में क्या करेंगे? अगर एक वचन में है तो बालिका अस्ति, द्विवचन हो तो बालिके स्तः और बहुवचन हो तो बालिका संति, बालिकः संति। इसी प्रकार ये आपने देखा, इस ये पुल्लिंग है, छात्र पुल्लिंग है और बालिका क्या है? स्त्रीलिंग है। अब हम चलते हैं नपुंसकलिंग की तरफ। पुष्पम अस्ति एक वचन है, द्विवचन में यदि हम आ जाते हैं तो पुष्पे स्तः और बहुवचन में पुष्पाणि संति। ये आपको पहले वीडियो में आपने एक वचन, द्विवचन, बहुवचन सीखे, फिर उसके बाद आपने उसके पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग सीखे। तो उसी आधार पर ये अस्ति, स्तः और संति प्रयोग किए जाते हैं। अब यहाँ पर विशेष क्या है? अस्ति, स्तः व संति आदि के प्रयोग में लिंग के भेद का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लिंग के भेद का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। अस्ति, स्तः व संति में कोई भी लिंग हो यही प्रयोग किया जाता है। जैसे पुल्लिंग है तो पुल्लिंग है तो पुल्लिंग है गजः, तो गजः अस्ति हाथी है। स्त्रीलिंग है तो चटका, चटका अस्ति। इसमें हम अस्ति, स्तः और संति जो है इसमें किसी भी पुल्लिंग, स्त्रीलिंग व नपुंसकलिंग में कोई भी परिवर्तन परिवर्तन नहीं होता, कोई भी भेद पर किसी का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसी प्रकार नपुंसकलिंग है तो नपुंसकलिंग हो जाएगा पत्रम अस्ति, तो पत्रम अस्ति पत्ता है, तो इस पे किसी का भी किसी भी भेद का, लिंग के भेद का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब अस्ति, स्तः, संति से पहले केवल ना का प्रयोग करने पर उसका अर्थ नहीं है और नहीं है में बद हो जाता है, नहीं है और नहीं है में हो जाता है। यदि हम अस्ति से पहले ना लगा देते हैं तो एक वचन का अस्ति है, नहीं है, और स्तः में लगा देते हैं ना तो ना स्तः हो जाता है, नहीं है। और इसी प्रकार अगर ना लगा देते हैं संति बहुवचन के साथ तो क्या हो जाएगा, नहीं है। इस पर भी कोई भी ना लगाने पर इसका अर्थ नहीं में हो जाता है। देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनको पढ़कर समझते हैं।
जैसे बालकः अस्ति तो बालकः अस्ति अर्थात बालक है। बालकः अस्ति बालक है। बालकः नास, नास्ति तो नास्ति क्यों लगाया है? क्योंकि ना जमा अस्ति कहलाता है नास्ति तो बालक नहीं है। माले स्तः तो दो मालाएँ हैं। माले क्यों प्रयोग किया गया है? द्विवचन रूप है तो दो मालाएँ हैं तो माले ना स्तः दो मालाएँ नहीं हैं। फलानी संति, ये आपका नपुंसक लिंग में है तो फलानी नई और नपुंसक लिंग का बहुवचन रूप है। तो फलानी संति फलानी संति क्या है? फल हैं। तो फलानी न संति क्या होगा? फल नहीं है। तो इस प्रकार आप समझ गए होंगे कि इन पर अस्ति, स्तः व संति पर किसी भी लिंग का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, वह एक समान रहते हैं। तो यहाँ पर कुछ शब्दार्थ हैं, आइए उनको पढ़कर समझते हैं। छात्र छात्र क्या होता है? विद्यार्थी। छात्रों क्यों हो, छात्रों यदि हमने प्रयोग किया है, छात्र तो विद्यार्थी ही होता है, छात्रों प्रयोग किया है तो क्या होगा? दो छात्र, दो विद्यार्थी। छात्राः अनेक विद्यार्थी, ऐसे ही बालिका लड़की, बालिके दो लड़कियाँ, और पुष्पम फूल, पुष्पे दो फूल, पुष्पाणि अनेक फूल। तो इसमें आपने देखे होंगे इसके एक वचन, द्विवचन तथा बहुवचन रूप देखे आपने इसमें। तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पाठ सात अस्ति स्तः संति पढ़ा। इसका अर्थ होता है है और हैं।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।